Hey folks, I R D A master circular दो हज़ार चौबीस को फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को अप्लाई कर दिया गया पूरी इंश्योरेंस इंडस्ट्री के अंदर। लेकिन कंफ्यूजन है कि दूर होने का नाम नहीं ले रहे हैं और ये कंफ्यूजन स्पेशली है Life insurance policies में एंडोमेंट पॉलिसीज की special surrender value को लेकर, क्योंकि ये कंफ्यूजन स्पेशली I R D A ने ही क्रिएट किया है। क्योंकि पूरे सर्कुलर में एक सौ बीस पेज का मास्टर सर्कुलर है, कहीं भी ये मेंशन नहीं किया है कि ये special surrender value क्या पुरानी पॉलिसीज पर अप्लाई होगी या फिर नई पॉलिसीज पर ही अप्लाई होगी। बहुत सारे कस्टमर तो इतने परेशान हैं, उन्होंने इंश्योरेंस कंपनीज के ऑफिसेज में भी विजिट किया अपनी पुरानी पॉलिसी को सरेंडर करने के लिए, जिन्होंने एक साल के बाद उस पॉलिसी को बंद कर दिया था। लेकिन इंश्योरेंस कंपनियों ने यह कहकर उन्हें टरका दिया कि उनके पास कोई भी अपडेट नहीं है कि पुरानी पॉलिसी पर यह एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा। लेकिन मेरे पास बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं, बहुत सारे मेल्स भी आ रहे हैं आप सब लोगों के special surrender value को लेकर और गारंटीड Surrender value को लेकर। फॉक्स, आज का ये वीडियो मैंने स्पेशली बहुत मेहनत करने के बाद इसको मैंने शूट किया है, बहुत सारी कैलकुलेशंस पे मैंने इस पे मेहनत की है, काम किया है और फाइनली मैं निकाल कर लाया हूं एक ऐसा वीडियो जो Surrender value को लेकर आपके सारे कंफ्यूजन पूरी तरह से दूर कर देगा। आपको किसी और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं रह जाएगी। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और साथ ही अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो insurance seva को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। साथ ही अगर आप insurance seva के माध्यम से अपना इंश्योरेंस परचेज करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। Surrender value के ऊपर कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो रिलीज किया था, उस वीडियो में मैंने कोशिश की थी कि आपके सारे डाउट्स को मैं क्लियर करूं, लेकिन इस वीडियो को मैंने और ज़्यादा प्योरीफाई किया है और ज़्यादा मॉडिफाई किया है और कोशिश की है कि अब आपके सारे Doubt Surrender value को लेके क्लियर हो जाएं। Special surrender value क्या होती है, गारंटेड Surrender value क्या होती है और पॉलिसी की पेड अप वैल्यू क्या होती है। एक साल पॉलिसी चलने के बाद अगर आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर करते हैं तो आपको कितना पैसा मिलने वाला है, आपकी पॉलिसी एंडोमेंट पॉलिसी है या फिर आपकी मनी बैक पॉलिसी है, सारे डाउट्स आपके आज के इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। लेकिन इस वीडियो को मुझे शूट करना पड़ेगा अपने डिजिटल बोर्ड पर, क्योंकि यहां पर होंगी सारी कैलकुलेशन। तो चलती हैं फिर अपने डिजिटल बोर्ड पर। हर Life insurance policy की एक मैच्योरिटी डेट होती है। आपने आज कोई पॉलिसी परचेज की है, दस साल, पंद्रह साल या बीस साल के लिए आप उस पॉलिसी को परचेज करते हैं। कुछ सर्टेन टाइम के लिए आप उसमें प्रीमियम भी पे करते हैं, दस साल, पंद्रह साल या पांच साल, जो भी आप प्रीमियम पेइंग टर्म उसकी चूज करते हैं। लेकिन जब भी आप टाइम से पहले उस पॉलिसी को बंद करके अपना पैसा मांगते हैं तो उसको सरेंडर करना कहते हैं, पॉलिसी को सरेंडर करना। पॉलिसी को सरेंडर करने के लिए गारंटीड Surrender value आज तक होती थी पॉलिसीज के अंदर, जो दो साल के बाद कम से कम सरेंडर सरेंडर कर सकते थे आप पॉलिसीज को, लेकिन अब आप एक साल के बाद भी अपनी पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं, special surrender value आपको मिल जाएगी।
I R D A ने कहा है कि अगर special surrender value ज्यादा है गारंटेड Surrender value के कंपेयर में तो आपको special surrender value दी जाएगी। दोनों डिफरेंट होंगी, गारंटेड Surrender value अलग होगी अलग होगी और special surrender value अलग होगी। लेकिन इन Surrender value को समझने से पहले आपको समझना होगा paid up value of the policy. Paid up value का मतलब यह है कि अगर आपने एक साल किसी इंश्योरेंस पॉलिसी का प्रीमियम पे कर दिया तो उस एक साल में प्रीमियम पे करने के बाद उस पॉलिसी की वैल्यू कितनी है अगर आप उस पॉलिसी को बंद करते हैं तो। Life insurance company की पेड अप वैल्यू निकालने का एक फॉर्मूला है और ये फॉर्मूला है सम एश्योर्ड, जो भी आपने पॉलिसी परचेज करते हुए ऑप्ट किया है इनटू प्रीमियम पेड ईयर, यानी कि कितने साल आपने पॉलिसी का प्रीमियम पे किया है जिसके बाद आप अपनी पॉलिसी को surrender करना चाहते हैं, डिवाइडेड बाय पी पी टी, यानी कि जितने भी साल का आपने पॉलिसी प्रीमियम टर्म इसमें ऑप्ट किया है प्लस जो भी bonus डिक्लेयर करती है इंश्योरेंस कंपनी। बहुत सारी पॉलिसी जैसे कि एंडोमेंट पॉलिसीज होती हैं, मनी बैक पॉलिसीज होती हैं, जो bonus बेस्ड पॉलिसीज होती हैं, इंश्योरेंस कंपनियां अपनी परफॉर्मेंस के हिसाब से हर साल एक bonus डिक्लेयर करती हैं और उस उस bonus के बेस पर ही आपकी मैच्योरिटी वैल्यू डिसाइड होती है। तो इस फॉर्मूले को पहले हम अप्लाई करके देख लेते हैं। यहाँ पे हम लेके चलते हैं एक एग्जाम्पल कि मान लीजिए कस्टमर ने पांच लाख रुपए का सम एश्योर्ड ऑप्ट किया है पॉलिसी परचेज करते वक्त और प्रीमियम टर्म यानी कि प्रीमियम उसने सिर्फ एक ही साल पे किया है जिसके बाद वो अपना पॉलिसी को surrender करना चाहता है, डिवाइडेड बाय पी पी टी। मान के चलिए उसने दस साल का प्रीमियम पेइंग टर्म ऑप्ट किया था तो डिवाइडेड बाय दस होगा और प्लस bonus, जो भी bonus डिक्लेयर करती है इंश्योरेंस कंपनी, मान के चलिए दस साल की पी पी टी, तो ये दस साल की पी पी टी थी और दस साल में इंश्योरेंस कंपनी मान के चलिए एक लाख रुपए का bonus डिक्लेयर करती, क्योंकि एक साल के बाद वो पॉलिसी को surrender कर रहा है तो एक साल का bonus होगा दस हजार रुपए एक लाख रुपए के बेस पर, तो प्लस दस हजार। अब इसका टोटल करके देख लेते हैं, ये जीरो से ये कट जाएगा, fifty thousand plus ten thousand into sixty thousand. अब इस पॉलिसी का पेड अप वैल्यू होगा सिक्सटी थाउजेंड रुपीज एक साल की पॉलिसी को चलाने के बाद। पेड अप वैल्यू अब हम निकाल चुके हैं, अब निकालते हैं special surrender value यानी कि एस एस वी कैसे निकालेंगे। अब इसका भी एक फॉर्मूला है, special surrender value निकालने का एक प्रेस्क्राइब्ड फार्मूला है, paid up value divided by ये फार्मूला। अब ये फार्मूला क्या है, one plus G sec rate divided by hundred की पावर रिमेनिंग पी पी टी। थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। वन प्लस जीसेक का मतलब है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज रेट। जितनी भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हैं उनका एक इंटरेस्ट रेट होता है और उस इंटरेस्ट रेट का दस साल का एवरेज निकाला जाता है, उसको यहां पर हम अप्लाई करते हैं। आजकल गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का जो दस साल का एवरेज रेट है वो है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, तो यहां पर सेवन पॉइंट फाइव आएगा डिवाइडेड बाय हंड्रेड की पावर रिमेनिंग पी पी टी, यानी कि जितने साल का प्रीमियम अभी बचा हुआ है आपको पे करने के लिए। तो इस कंडीशन में आपने सिर्फ एक साल का प्रीमियम पे किया है, नौ साल आपके बचे हुए हैं जिनमें आपको अभी प्रीमियम पे करना था। तो इसको यहां पर अप्लाई कर लेते हैं, इसकी special surrender value कितनी निकलने वाली है, पेड अप वैल्यू कितनी निकली है, साठ हजार।
साठ हजार divided by one plus G sec rate, जैसे कि मैंने आपको बताया सेवन पॉइंट फाइव परसेंट होगा, डिवाइडेड बाय हंड्रेड होगा की पावर नाइन। यहां पर नाइन इसलिए आएगा क्योंकि नौ साल का प्रीमियम अभी बचा हुआ है पे करने के लिए। अब इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। कैसे तो ये कैलकुलेट होगा साइंटिफिक कैलकुलेटर से, लेकिन यहां पर मैं इसको ऑलरेडी कैलकुलेटेड वैल्यू इसके लिख लेता हूं, साठ हजार डिवाइडेड बाय, इसको इससे हम डिवाइड कर लेंगे और इसको प्लस करने के बाद आएगा one point zero seven five की पावर नाइन। अब इसकी जो पावर नाइन है इसको नौ बार इसको into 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 करना है। इसको नौ बार इंटू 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 करने के बाद जो इसकी वैल्यू निकल कर आएगी वो आएगी, और इसको साठ से डिवाइड करने के बाद इसकी पेड अप वैल्यू, इसकी Surrender value होगी इकतीस हजार दो सौ पिचानवे रुपए। यानी कि इस केस में special surrender value निकलेगी इकतीस हजार दो सौ पिचानवे रुपए। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूं कि यहां पर प्रीमियम होगा पचास हजार रुपए एनुअली ऑन एन एवरेज। तो यह है special surrender value. अब इसी में हम एक एग्जांपल और ले लेते हैं। मान के चलिए कि कस्टमर ने दो साल प्रीमियम पे किया है, तो अब special surrender value कितनी होगी? तो सिंपल है, सब कुछ सेम रहेगा, बस यहां पर नाइन की जगह आठ आ जाएगा। क्यों आठ आ जाएगा? क्योंकि आठ साल अभी बचे हैं प्रीमियम को पे करने के लिए, तो यहां पर आ जाएगा आठ। तो इसकी कैलकुलेशन बिल्कुल सेम होगी जैसे हमने पहले की है। एज यूजुअल यहां पर आठ आ जाएगा और इसको आठ बार मल्टीप्लाई किया जाएगा, और इसको आठ बार मल्टीप्लाई करने के बाद इसकी special surrender value निकल कर आएगी sixty seven thousand two hundred and eighty four rupees. This is a special surrender value. बात करते हैं गारंटीड Surrender value को। Guaranteed surrender value as usual same रहेगी जैसे कि पहले थी insurance policies के अंदर। अगर आप दो साल के बाद, तीन साल के बाद किसी प्रीमियम, किसी पॉलिसी को surrender करते हैं तो आपको टोटल जितने भी प्रीमियम आपने पे किए हैं तीस से पैंतीस परसेंट के बीच में आपको मिलता था। पॉलिसी टू पॉलिसी वो डिफर करता था। वहीं पर अगर आप चौथे से लेके और सातवें साल के बीच में अपनी पॉलिसी को surrender करते थे तो जितने भी टोटल आपने प्रीमियम पेड किए हैं उसका फिफ्टी परसेंट मिलता था। और लास्ट के अगर दो साल बचे हुए हैं आपके प्रीमियम के और तब आप अपनी पॉलिसी को surrender करते थे तो टोटल प्रीमियम पेड का नब्बे परसेंट आपको गारंटीड Surrender value मिलती थी, जो एज यूजुअल सेम रहेगी। Special surrender value मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। और अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि क्या आपकी special surrender value पुरानी पॉलिसीज पर अप्लाई होंगी। फॉक्स I R D A ने पूरे मास्टर सर्कुलर के अंदर इसको एक्सप्लेन नहीं किया है, कहीं भी इसको हाईलाइट नहीं किया है कि जो आपकी एग्जिस्टिंग पॉलिसीज पुरानी पिछले कई सालों से चली आ रही हैं क्या उन पर यह अप्लाई होगी। लेकिन जो भी Life insurance policies होती हैं उनमें अमेंडमेंट नहीं किया जा सकता। उसमें आप डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हैं, अपना नाम अगर रेक्टिफिकेशन कर सकते हैं, मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं, लेकिन पॉलिसी के टर्म्स एंड कंडीशंस को चेंज नहीं किया जा सकता।
तो आपकी जितनी भी special surrender value है वो एक अक्टूबर के बाद जितनी भी पॉलिसीज नई इश्यूज होंगी उन पर ही अप्लाई होगी। पुरानी पॉलिसीज पर आपकी गारंटीड Surrender value ही एप्लीकेबल होगी, यानी कि उनकी जितनी भी पुरानी टर्म्स एंड कंडीशंस थी वही अप्लाइड होंगी। अब आपके जो भी सवाल हैं इससे रिलेटेड आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में पूछिएगा जरूर। साथ ही आप मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मिलता हूं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।